भेड़िए ने कर दिया था सो रहे बेटे पर हमला, फिर बेटे के लिए दुर्गा बन गई मां। जिस भेड़िए ने पूरे उत्तर प्रदेश सरकार की नाक में कर रखा है दम, बच्चे के लिए भेड़िए से भिड़ गई एक मां। जिस भेड़िए को ढूंढने के लिए खुद योगी ने लगा दी सत्तावन की टीम, अब उसी भेड़िए को लेकर आ गई हैरान कर देने वाली खबर। जी, जब बच्चे की बात आती है तो कोई भी माँ दुर्गा बन जाती है। इसका प्रतीक एक बार फिर से देखने को मिला यूपी के बहराइच में, जहां पर भेड़ियों का आतंक मचा हुआ है। एक भेड़िए ने अपने घर के बाहर अपनी मां के साथ सो रहे बच्चे पर हमला कर दिया। फिर क्या था, मां अचानक से दुर्गा बन गई। आमतौर पर ऐसा होता है तो लोग डर जाते हैं। भेड़िया अगर किसी पर अटैक कर देता है तो बाकी लोग वहां से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ मां ने अपनी जान की परवाह किए बगैर उस भेड़िए से लोहा लिया। भेड़िए ने बच्चे पर अटैक कर दिया था। ये देखकर बच्चा चिल्लाया। बच्चे की आवाज सुनकर मां भी उठ गई। जब उसने देखा कि सामने एक भेड़िया है तो मां के अंदर की दुर्गा जाग गई। मां ने भेड़िए पर अटैक कर दिया। भेड़िया भी मां से भिड़ गया, लेकिन मां का हौसला भेड़िया पर भारी पड़ गया। और जब चीख पुकार मची तो आसपास के लोग भी आ गए। ये देखकर भेड़िया वहां से भाग निकला। हालांकि बच्चे पर हमले की वजह से बच्चे की हालत थोड़ी खराब बताई जा रही है। बच्चे को चोट आई है, लेकिन अगर मां इतनी हिम्मत नहीं दिखाती, भेड़िए से ना भिड़ती, तो शायद भेड़िया एक और बच्चे की जान निगल लेता। ये वही बहराइच है जहां पर मार्च से लेकर अब तक नौ लोगों को भेड़िया अपना शिकार बना चुका है, जिसमें से आठ बच्चे शामिल हैं। हर तरफ चीख पुकार मची हुई है। वन विभाग की टीम लगातार भेड़ियों का सर्च ऑपरेशन कर रही है। बताया जा रहा है कि अब तक चार भेड़िया पकड़े जा चुके हैं, लेकिन अभी भी कई सारे भेड़िए ऐसे हैं जो आसपास के गांव में घूम रहे हैं, उनका कुछ पता नहीं चल पा रहा। वो रोजाना किसी न किसी बच्चे को अपना शिकार बना लेते हैं। सबसे ज्यादा अटैक भेड़िए बच्चों पर ही कर रहे हैं। हालांकि एक वृद्ध महिला की भी भेड़िए के अटैक की वजह से जान जा चुकी है। ऐसे में पूरे बहराइच में और उत्तर प्रदेश में कोहराम मचा हुआ है। वन विभाग की टीम लगातार सर्च ऑपरेशन कर रही है, लेकिन अभी तक कोई भी जानकारी भेड़ियों के बारे में नहीं मिल पा रही है। ड्रोन कैमरे से पता चला कि चार पांच के झुंड में भेड़िए कहीं घूम रहे हैं, लेकिन उनसे कैसे पकड़ा जाए, कैसे वन विभाग उन्हें यहाँ से ले जाकर कहीं दूर जंगलों में छोड़े, ये कोई नहीं जानता। हालांकि कोशिश लगातार जारी है, लेकिन एक बच्चे के लिए माँ क्या कर सकती है, इसकी बानगी इस खबर में सामने आई। बच्चे को बचाने के चक्कर में भेड़िया अगर माँ पर हमला कर देता तो माँ की जान तक चली जाती, लेकिन माँ ने अपनी जान की परवाह किए बगैर बच्चे को बचाना ज्यादा मुनासिब समझा। वो बच्चे के लिए भेड़िए से भिड़ गई। उसने ये भी परवाह नहीं की कि इस चक्कर में उसकी भी जान जा सकती है, और जान से बढ़कर क्या होता है, शायद एक माँ के लिए उसका बच्चा। और इसी वजह से उस माँ ने अपनी जान की परवाह किए बगैर भेड़िए से लोहा ले लिया और भेड़िए को डर की वजह से वहां से जाना पड़ा। ऐसे में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों में हिम्मत बढ़े। अगर भेड़िया उनके सामने आता है तो डरना नहीं है, उसके सामने इतनी जोर से चिल्लाना है, शोर मचाना है कि उसको लगे कि यहाँ बहुत सारे लोग हैं और वो डर की वजह से वहां से चला जाए। क्योंकि अगर आप डर गए तो भेड़िया आप पर अटैक कर देगा और आपकी जान चली जाएगी। ऐसे में आपके जो भी परिवार वाले उत्तर प्रदेश में रह रहे हैं, खास तौर से गांव वाले इलाकों में रह रहे हैं, उन सबको ये वीडियो शेयर करके उनकी हिम्मत बढ़ाइए और उनको बताइए कि कभी भी भेड़िया आ जाए तो डरना नहीं है, उससे लोहा लेना है, जीत आपकी ही होगी।